की वीडियो में हम लोग जानेंगे कंप्लीट use of be मतलब being. Be का यूज हम लोग किस प्रकार से कर सकते हैं, 16 तरीके से हम लोग इसको यूज करना सीखेंगे, जो कि हिंदी के एग्जाम्पल से बहुत ही अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया गया है ताकि कहीं भी डाउट्स की संभावना ना रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो being का पहला यूज है और वो है के नाते या होने के नाते या होने के बावजूद। तो कैसे हम इसको एग्जाम्पल से बनाएंगे, एग्जाम्पल से पहले स्ट्रक्चर देखते हैं। स्ट्रक्चर हो जाएगा आपका being, उसके बाद आपको लगाना है एक ऑब्जेक्ट, उसके बाद आपका एक सेंटेंस होगा। सेंटेंस मतलब एक आपका सब्जेक्ट, वर्ब और एक ऑब्जेक्ट होगा गाइस। तो चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल हो जाएगा तुम्हारा दोस्त होने के नाते मैं तुम्हें कुछ पैसे दे रहा हूँ। अब देखिए होने के नाते, होने के नाते मतलब क्या लगाना होगा, being लगाना होगा। तुम्हारा दोस्त, ये तुम्हारा दोस्त आपका एक ऑब्जेक्ट है गाइस। इसके बाद आपका एक सेंटेंस है, मैं तुम्हें कुछ पैसे दे रहा हूँ, जो कि सेंटेंस प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में बनाया जाएगा। अब समझे बनाएगा कैसे। अब देखिए क्या तुम्हारा दोस्त होने के नाते, तो पहले बने होने के नाते मतलब being, तुम्हारा दोस्त मतलब हो जाएगा your friend, मैं तुम्हें कुछ पैसे दे रहा हूँ, I am giving you some money, मैं तुम्हें कुछ पैसे दे रहा हूँ। इसी प्रकार से अगला एग्जाम्पल हो जाएगा कि भाई होने के नाते वह तुम्हें हमेशा मदद करता है। आप समझिएगा होने के नाते मतलब being, भाई आपका एक ऑब्जेक्ट है गाइस, वह तुम्हें हमेशा मदद करता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में सेंटेंस है बन जाएगा इस प्रकार से। भाई होने के नाते हो जाएगा being अ ब्रदर, भाई होने के नाते वह तुम्हें हमेशा मदद करता है, ही ऑलवेज हेल्प्स you. इस प्रकार से काफी सा सेंटेंस आप पिछली इससे बना सकते हैं गाइस। सो चलिए नेक्स्ट यूज इसका देखते हैं। अब being का नेक्स्ट यूज होगा इस प्रकार से, being प्लस adjective हो जाएगा, हो रहा के सेंस में, मतलब चेंज ऑफ स्टेट होगा, ऐसी एक्शन जो ऑलरेडी वैसा नहीं हो लेकिन वो होने के प्रोसेसिंग में हो, तो आप being प्लस adjective का यूज करते हैं गाइस। तो इसलिए स्ट्रक्चर हो जाएगा सब्जेक्ट, उसके अंदर लग जाएगा आपका is M R, उसके बाद being प्लस adjective. तो चलिए आप एग्जांपल समझते, आप समझिए सिंपल सेंटेंस है, वह तेज है, आप बना देते हैं क्या, he is intelligent, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है he is intelligent में, लेकिन आप समझिएगा कि यहाँ पर एक सेंटेंस है और वह तेज हो रहा है, मतलब वो प्रोसेसिंग में है, ऑलरेडी वो तेज है नहीं बल्कि वो हो रहा है। तो आप क्या करते हैं, हो रहा के सेंस में आप being का यूज कर लेते हैं, हो जाता है he is being intelligent. ठीक है, अगला सेंटेंस है, एक सिंपल सेंटेंस है, राहुल मजबूत है, तो आप कैसे बनाते हैं, राहुल इज स्ट्रांग, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप जैसे बोलते हैं कि राहुल मजबूत हो रहा है, मतलब प्रोसेसिंग चल रहा है, वो ऑलरेडी मजबूत है नहीं, तो कैसे हो जाएगा, हो रहा के सेंस में being का यूज कर लेंगे, हो जाएगा राहुल इज being स्ट्रांग। यहाँ पर इंटेलिजेंट, स्ट्रांग, ये दोनों वर्ड आपका एक adjective है गाइस, जो आप विशेषण के नाम से हिंदी में जानते हैं। तो चलिए अगला यूज समझते हैं, वो भी Being का, और being प्लस Adjective होगा वो भी होना के सेंस में। आप समझते हैं being का ही यूज आज कंप्लीट करेंगे, किस प्रकार से हम being को यूज अपने स्पोकन English, अपने राइटिंग English में कर सकते हैं ताकि कहीं भी प्रॉब्लम्स ना आ सके। तो चलिए होना के सेंस में तो स्ट्रक्चर हो जाएगा गाइस, सबसे पहले आपको लगाना होगा being, उसके बाद लगाना होगा एक Adjective, उसके बाद आपका हो जाएगा सब्जेक्ट is M R. अब देखिए being प्लस Adjective के बाद आपको लगाना होगा क्या, is M R, उसके बाद आपका हो जाएगा एक कॉम्प्लीमेंट। तो चलिए एग्जाम्पल होगा, एग्जाम्पल क्या है, मजबूत होना बहुत जरूरी है। अब ये होना के सेंस में आपको क्या लगाना होगा, Being लगाना होगा, और यहाँ पर Being जो वर्ड है ये being वर्ड आपका एक जेरंड के तरह यूज होगा गाइस, सेंटेंस में एक जेरंड के तरह यूज होगा, जो आप यहाँ पर कंफ्यूज करने की कोशिश ना करें। तो मजबूत होना मतलब जगह being स्ट्रांग बहुत जरूरी है, is very essential, या फिर नेसेसरी का भी यूज कर सकते हैं। इसी प्रकार से अगला सेंटेंस है, स्वार्थी होना अच्छा नहीं है। स्वार्थी होना अच्छा नहीं है, तो स्वार्थी होना, यहाँ पर होना जो लिखा हुआ है इसके लिए आपको Being का यूज करना होगा, हो जाएगा Being, उसको स्वार्थी मतलब हो जाएगा सेल्फिश, Being स्वार्थी मतलब क्या हो जाएगा, being selfish is not good, being selfish is not good, अच्छा नहीं है। इस प्रकार से आप इसको यूज कर लेते हैं गाइस। अगला सेंटेंस है, विराट कोहली का दोस्त होना बहुत बड़ी बात है। विराट कोहली का दोस्त होना, अब समझिए दोस्त होना कैसे हो जाएगा, दोस्त होना मतलब हो जाएगा being फ्रेंड, किसका, विराट कोहली का, ये का के लिए आप लिख देंगे ऑफ, और विराट कोहली मतलब हो जाएगा आपका विराट कोहली बहुत बड़ी बात है, is a big thing, is a big thing मतलब क्या हो गया, Being friend of Virat Kohli is a big thing. इस प्रकार से आप काफी सेंटेंस को इजिली आप बना सकते हैं गाइस। आप समझिएगा इस प्रकार से आप काफी सेंटेंस को बना सकते हैं जो कि इजिली बनाया जा सकता है। अगला सेंटेंस है, अच्छा ज्ञान होना आजकल बहुत जरूरी है। तो कैसे बन जाएगा सेंटेंस गाइस कि being अ गुड नॉलेज, अच्छा ज्ञान होना being अ गुड नॉलेज बहुत जरूरी है, is very necessary आजकल मतलब नाउडेज। इस प्रकार से काफी सेंटेंस को आप इजिली बना सकते हैं जो कि इस प्रकार से इजिली बनाया जा सकता है गाइस। अगला यूज होगा इस प्रकार से being प्लस Adjective मतलब हो जाएगा किया जा रहा है, कोई काम किया जा रहा है, तो ये समझ जाएगा स्ट्रक्चर हो जाएगा subject is am are being verb का third form by plus object हो जाएगा गाइस। आप समझ लीजिए ये सेंटेंस आपका पैसिव में बनेगा। एग्जांपल है, सड़क बनाया जा रहा है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का पैसिव में है, सड़क बनाया जा रहा है, जैसे the road is being built, ये बिल्ट आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म है, द रोड आपका सब्जेक्ट है, इज आपका हेल्पिंग वर्ब है, Being का आप यहाँ पर यूज समझ रहे हैं गाइस, जो कि be का फोर्थ फॉर्म यहाँ पर आया हुआ है।
अगले राहुल को अमेरिका भेजा जा रहा है, मतलब कोई काम किया जा रहा है तो आप Being के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाते हैं। तो एग्जांपल समझिए बनेगा कैसे कि Rahul is being sent to America, Rahul is being sent to America, Rahul को अमेरिका भेजा जा रहा है। इस प्रकार से हो गया। मुझे पीटा जा रहा है, कोई काम किया जा रहा है, तो कैसे हो जाएगा सेंटेंस बन जाएगा I am being beaten, मुझे पीटा जा रहा है, I am being beaten. गली सजाई जा रही है, बन जाएगा सेंटेंस द स्ट्रीट, गली का English होता है गाइस द स्ट्रीट का यूज करता है, गली मतलब स्ट्रीट is being decorated. सजाना मतलब क्या होता है, डेकोरेट करना, और सजाना मतलब वर्ब का थर्ड फॉर्म, डेकोरेट का हो जाएगा थर्ड फॉर्म डेकोरेटेड। इस प्रकार से हो गया। अगला यूज है गाइस Being का, वो भी Been के सेंस में होगा, मतलब से रहा है, से रहा है के लिए आप यूज करते हैं गाइस Been का। तो इसलिए स्ट्रक्चर देखते हैं क्या होगा। स्ट्रक्चर है subject has have plus been verb fourth form object since for plus time. इसका मतलब समझ लीजिए प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के कंटिन्यूअस टेंस का आपका ये स्ट्रक्चर है, जो कि उसी से सेंटेंस बनाया जाना है, बहुत इजीली से बन जाएगा। जैसे वो बचपन से अंग्रेजी बोल रहा है तो आप कैसे बोलेंगे, he has been speaking English since childhood. आप यहाँ पर Been का यूज कर लिए, he has been speaking English since childhood, बचपन से मतलब सिंस चाइल्डहुड। अगला इस प्रकार से हो गया, राहुल सुबह से काम कर रहा है, यहाँ पर सुबह से मतलब से काम से हो रहा है, मतलब से कोई चीज हो रहा है, तो कैसे हो जाएगा Rahul has been working, Rahul काम कर रहा है सुबह से, सिंस मॉर्निंग। इस प्रकार से हो गया। अगला यूज जानेंगे गाइस Been का, be का Been के रूप में हो जाएगा से रहा था के सेंस में। तो चलिए स्ट्रक्चर होगा इस प्रकार से, सब्जेक्ट प्लस हैड Been, यहाँ पर आप Been का यूज किए, वर्ब का fourth form object since for plus time के सेंस में। तो चलिए अगला एग्जांपल समझिए, राहुल दो महीनों से इस कंपनी में काम कर रहा था, तो से कर रहा था, से रहा था, आप सेंटेंस Been का यूज करेंगे, बन जाएगा sentence Rahul had been working in this company, Rahul इस कंपनी में काम कर रहा था दो महीनों से, फॉर टू मंथ्स। इस प्रकार से हो गया। हम लोग पांच सालों से क्रिकेट खेल रहे थे, तो कैसे हो जाएगा we had been playing cricket, पांच सालों से four five years, four five years. इस प्रकार से हो गया। अगला यूज जानेंगे guys to be plus verb का थर्ड फॉर्म, वो भी किया जाए के सेंस में, हिंदी में नहीं हो सका किया जाए, तो कैसे यूज करेंगे इसे, इसलिए हम जानते हैं। स्ट्रक्चर हो जाएगा सब्जेक्ट वांट या वांट्स हो जाएगा, उसके बाद आपका नाउन भी आ सकता है, प्रोनाउन भी आ सकता है, उसके बाद to be verb third form. तो चलिए एग्जाम्पल होगा कि वह चाहता है कि उसको निःशुल्क शिक्षा दी जाए, कोई काम की जाए या किया जाए, तो कैसे बन जाएगा सेंटेंस, वह चाहता है ही वांट्स उसको मतलब आपका एक नाउन या प्रोनाउन हो जाएगा हिम। उसके बाद क्या, निःशुल्क शिक्षा दी जाए, free education to be given. Free education मतलब निःशुल्क शिक्षा टू बी गिवन दी जाए। He wants him free education to be given, इस प्रकार से हो गया। अगला इसी प्रकार से होगा, मैं चाहता हूं कि फूलों में पानी दिया जाए, कोई काम किया जाए, to be verb third form. कैसे बन जाएगा, मैं चाहता हूं आई वांट फूलों में पानी दिया जाए, the flowers to be watered. Water का मतलब देखिए गाइस पानी भी होता है और पानी देना भी होता है वाटर मतलब गाइस, तो यहाँ पर कंफ्यूज आपको नहीं करना है। वाटर का थर्ड फॉर्म हो गया वाटर्ड, मतलब पानी देना के सेंस में। अगला है, मैं चाहता हूं कि यह रूम साफ किया जाए। किस जो मैं चाहता हूं आई वांट यह रूम साफ किया जाए, this room to be cleaned. To be cleaned के पहले यहाँ पर आपका एक नाउन आएगा गाइस, जो कि यहाँ पर आप समझ सकते हैं नाउन या प्रोनाउन, जो कि इसलिए आप यहाँ पर अंडरस्टैंड कर पा रहे हैं। अगर इस प्रकार से किताब पढ़ी जाए तो कैसे बन जाएगा सेंटेंस कि a book to be read, और यहाँ पर रीड जो है ये आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म है गाइस, जो कि आप रीड को रेड भी पढ़ते हैं, डू नॉट वरी। लिखा हुआ है अंग्रेजी सीखी जाए, कोई काम की जाए, हो जाएगा इंग्लिश टू बी लर्न्ड, जो कि लर्न्ड यहाँ पर आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म है गाइस। इसी प्रकार से काफी सारे यूजेस आप सीख सकते हैं। अगला यूज है गाइस बीन का सेंस में मतलब किया जा चुका है, और इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा subject has have plus been verb third form और ऑब्जेक्ट होगा गाइस। तो चलिए हम जानते हैं किस प्रकार से हो जाएगा। आप समझिएगा आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म के बाद आपका बाय के साथ आपका एक ऑब्जेक्ट भी आ सकता है गाइस, तो डू नॉट वरी, यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं करना है। यह रूम साफ किया जा चुका है, कोई काम किया जा चुका है, तो बीन का यूज करेंगे। स्ट्रक्चर आपको पता है, बन जाएगा सेंटेंस यह रूम साफ किया जा चुका है, हो जाएगा दिस रूम हैज बीन। अब साफ करना मतलब क्या होता है क्लीन, क्लीन का थर्ड फॉर्म हो जाएगा cleaned, this room has been cleaned. तुम्हें पढ़ाया जा चुका है, बन जाएगा सेंटेंस कि you have been taught, you have been taught. अगला यूज है गाइस बीन का, वो भी किया जा चुका होगा के सेंस में। तो चलिए स्ट्रक्चर देखते हैं। स्ट्रक्चर हो जाएगा subject plus will have been verb third form by plus object हो जाएगा गाइस। तो चलिए एग्जांपल किस प्रकार से होगा, सब्जियां बेची जा चुकी होगी, कोई काम किया जा चुका होगा या की जा चुकी होगी, तो आप बीन का यूज करेंगे वो भी विल हैव के साथ। तो चलिए बन जाएगा सेंटेंस सब्जियां बेची जा चुकी होगी, तो सब्जेक्ट हो जाएगा सब्जियां, मतलब हो जाएगा the vegetables will have been verb, और यहाँ पर वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा सोल्ड, सेल का थर्ड फॉर्म सोल्ड हो जाएगा गाइस। अगला सेंटेंस है रवि के द्वारा एक पत्र लिखा जा चुका होगा, कोई काम किया जा चुका होगा, विल हैव बीन से बनाएंगे तो बन जाएगा a letter will have been written. यहाँ पर रिटन आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म है, किसके द्वारा, रवि के द्वारा, हो जाएगा बाय रवि, जो कि एक ऑब्जेक्ट आया हुआ है गाइस।
अगला इसी प्रकार से यूज जानेंगे हम लोग Being का, और वो भी Being प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म के सेंस में, मतलब किए जाने से, कोई काम किए जाने से, तो Being प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म से बनाएंगे। आप एग्जांपल देखिए, चोर, चोर गिरफ्तार होने से डरता है, चोर गिरफ्तार होने से डरता है, तो Being प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म से बन जाएगा, हो जाएगा कि चोर डरता है प्लस में बनाइए, हो जाएगा द थीफ इज स्केयर्ड, किससे, गिरफ्तार होने से, तो हो जाएगा of being arrested, being arrested मतलब गिरफ्तार होने से, ठीक है। The thief is scared of being arrested, गिरफ्तार होने से चोर डरता है। अगला सेंटेंस है, वह पिटने के बारे में सोचकर चिंतित रहता है। कैसे बन जाएगा सेंटेंस कि ही इज वरीड अबाउट, मतलब वो चिंतित रहता है, मतलब चिंतित है। ही इज वरीड अबाउट किसके बारे में, पीटने के बारे में, मतलब क्या वो खुद पीटा हुआ है उसी के बारे में चिंतित है। जैसे हो जाएगा Being बीटन, तो ये एक्शन जो हुआ है ये वहां पर ही हुआ है, उल्टा इफेक्ट पड़ा है, इसलिए यहाँ पर आपका पैसिव हो जाएगा Being बीटन। सोचकर बोल सकते हैं आप थिंकिंग या फिर आफ्टर थिंकिंग, आप दोनों यहाँ पर आपका करेक्ट है गाइस, जो भी आपको इजी लगे आप यहाँ पर लगा सकते हैं। अगला इसी प्रकार से हम लोग जानेंगे Being का यूज, वो भी Been के सेंस में। तो चलिए यहाँ पर उस जगह से कर रहा होगा के सेंस में, से कर रहा होगा, इसका मतलब हम लोग स्ट्रक्चर जानेंगे, सब्जेक्ट will have been, verb का फोर्थ फॉर्म, ऑब्जेक्ट फ्रॉम या फॉर प्लस टाइम, मतलब आप कह सकते हैं फ्यूचर परफेक्ट है, फ्यूचर परफेक्ट का कंटिन्यूअस टेंस में बनाया जाएगा गाइस, जो कि आप एग्जांपल समझ लेंगे। वह सुबह से क्रिकेट खेल रहा होगा, सेंटेंस फ्यूचर परफेक्ट के कंटिन्यूअस टेंस में बनाया जाएगा। तो इसलिए बन जाएगा वह सुबह से क्रिकेट खेल रहा होगा, तो जगह he will have been playing cricket सुबह से फ्रॉम मॉर्निंग, वह सुबह से क्रिकेट खेल रहा होगा, तो जगह he will have been playing cricket from morning. वे लोग 2022 से अपना व्यापार कर रहे होंगे, तो बन जाएगा सेंटेंस कि they will have been doing their business, मतलब अपना बिजनेस, अपना व्यापार 2022 से फ्रॉम 2022 इस प्रकार से आप बोल सकते हैं गाइस। अगला इसी प्रकार से यूज जानेंगे हम लोग Be का, वो भी इंपरेटिव सेंटेंस में किस प्रकार से यूज कर सकते हैं। तो चलिए स्ट्रक्चर देखते हैं। स्ट्रक्चर हो जाएगा be प्लस adjective, जो कि बहुत ही यूजफुल है, बहुत ही यूज किया जाता है इंपरेटिव सेंटेंस, आदेशात्मक वाक्यों में बहुत ही जोर शोर से इसका यूज किया जाता है। सो इस पर अधिक फोकस देने की कोशिश करें। अब देखिएगा ईमानदार बनो, तो किससे बन जाएगा बनो के सेंस में, बनना के सेंस में आप Be का यूज करते हैं। ईमानदार बनो तो किससे बन जाएगा सेंटेंस be ऑनेस्ट, ईमानदार बनो be ऑनेस्ट। अगला सेंटेंस है अच्छे आदमी बनो, तो किससे बन जाएगा be a good man, be a good man, अच्छे आदमी बनो। तेज बनो, किससे हो जाएगा be इंटेलिजेंट, तेज बनो be इंटेलिजेंट।
इसी प्रकार से अगला यूज जानेंगे be का। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि be का जो फर्स्ट फॉर्म है वो कहा जाता है आपका is M R, और be का सेकेंड फॉर्म जो है वो कहा जाता है आपका वॉज वर, और be का थर्ड फॉर्म कहा जाता है बीन, और be का फोर्थ फॉर्म कहा जाता है Being. तो यहाँ पर आप कंफ्यूज ना करें, be का first form is am are, be का second form was were, be का थर्ड फॉर्म बीन, वर्ब का be का फोर्थ फॉर्म Being कहलाता है गाइस। तो चलिए हम लोग समझते हैं use of is am are. Is am are का यूज जानेंगे, वो भी रहा है रही है के सेंस में। तो चलिए एग्जाम्पल समझिए। एग्जाम्पल से पहले स्ट्रक्चर की बातें करते हैं। स्ट्रक्चर हो जाएगा subject, is am are, verb first form और ऑब्जेक्ट। तो चलिए एग्जाम्पल होगा। आप समझते हैं एग्जाम्पल से पहले कि is M R हम यूज किसके साथ करें, तो he, she, it and singular noun के साथ आपको यूज is करना है, ठीक है। अब यहाँ पर हमको आर किसके साथ यूज करना है, जैसे you, we, they and plural noun के साथ आपको आर का यूज करना है, और अकेला एक आई है जिसके साथ हमको एम यूज करना होता है गाइस। तो यहाँ पर आप कंफ्यूज ना करें। तो चलिए इसका एग्जांपल समझते हैं हम लोग। एग्जांपल इस प्रकार से होगा, राहुल किताब पढ़ रहा है, कोई काम कर रहा है के सेंस में। तो कैसे हो जाएगा सेंटेंस, राहुल किताब पढ़ रहा है, तो जगह राहुल यहाँ पर सब्जेक्ट है, Rahul is reading a book. Rahul subject, reading आपका वर्ब है और अ बुक आपका यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट है। Rahul is reading a book, Rahul किताब पढ़ रहा है। अगला यहाँ पर है, हम लोग क्रिकेट खेल रहे हैं, कोई काम हो रहा है, कोई काम कर रहे हैं, वो भी डूअर के साथ हो रहा है, तो कैसे हो जाएगा, क्रिकेट खेल रहे हैं मतलब वी आर प्लेइंग क्रिकेट, हम लोग क्रिकेट खेल रहे हैं। अगला सेंटेंस है, हम यहाँ पर is M R का यूज अगला जानेंगे, वो भी है और हूं के सेंस में किस प्रकार से होगा, इसका यूज क्यों करेंगे, सारी चीजें हम लोग डीप में जानेंगे। तो समझिएगा इसका यूज हम लोग किस लिए करते हैं, to show our profession. Profession समझते हैं गाइस, प्रोफेशन मतलब पेशा दिखाने के लिए। अगर आप अपना पेशा बताना चाहते हैं कि मैं डॉक्टर हूँ, इंजीनियर हूँ, लॉयर हूँ, तो आप यहाँ पर is M R से ही बता सकते हैं गाइस। आप समझिएगा कंडीशन बताने के लिए, मतलब स्थिति या अवस्था, मतलब दुख है, आप दुखी हैं या सुखी हैं, या फिर आप खुश हैं या उदास हैं, इस प्रकार से आप is M R से बताते हैं। नेचर, नेचर मतलब बोलते हैं ना कि दूध सफेद होता है, दही खट्टा होता है, गाय सफेद होती है, गाय काली होती है, इस प्रकार से आप नेचुरल चीजों को जब बताते हैं तो आप is M R से बताते हैं। तो चलिए स्ट्रक्चर हो जाएगा सब्जेक्ट, उसके बाद आपको is M R, और is M R के बाद जो आपका कोई भी जो वर्ड आपका एक अदर वर्ड आएगा वो आपका कराता है गाइस कॉम्प्लीमेंट, और कॉम्प्लीमेंट वो काम करता है जो कि आपको यहाँ पर इस सेंटेंस में कॉम्प्लीमेंट आपके सब्जेक्ट के बारे में एडिशनल इंफॉर्मेशन देगा। इसे मैं कहूँ मैं एक छात्र हूँ, तो यहाँ पर छात्र वर्ड जो है यहाँ पर एक कॉम्प्लीमेंट कहलाएगा जो कि स्टूडेंट वर्ड है गाइस English में। अब स्टूडेंट यहाँ पर आपका कॉम्प्लीमेंट है, क्यों? क्योंकि आई के बारे में एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा है, I am a student, इस प्रकार से।
सेंटेंस समझिएगा इस वह एक डॉक्टर है, प्रेजेंट में यूज किया जा रहा है, है और हूं के सेंस में कैसे हो जाएगा, वह एक डॉक्टर है तो जाएगा ही इज अ डॉक्टर। ये डॉक्टर वर्ड ही के बारे में एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा है, इसलिए यहाँ पर डॉक्टर वर्ड आपका एक कॉम्प्लीमेंट कहलाएगा, यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं करना है। राहुल खुश है मतलब हो जाएगा यहाँ पर आपका बता रहे कंडीशन, तो किस वजह राहुल इज हैप्पी, राहुल खुश है। अगला संडे से दूध सफेद होता है, नेचुरल की बातें हो रही है, नेचर की बातें हो रही है, हो जाएगा मिल्क इज व्हाइट, दूध सफेद होता है। इस प्रकार से आपने जाना कि हाँ और हूं के सेंस में हम कैसे इज एम आर का यूज कर सकते हैं, और मैंने आपको बताया इज एम आर जो है बी का फर्स्ट फॉर्म होता है गाइस। अगला समझिएगा बी का आप सेकेंड फॉर्म वाज वर के बारे में, जो कि आप रहा था और रही थी के सेंस में आप जानेंगे। इस से समझिएगा सब्जेक्ट वाज वर, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। अगर हम बात करें कि कौन से टेंस में सेंटेंस है तो पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में ये सेंटेंस है गाइस। आप समझिएगा कि ही, सी और it and I के साथ और सिंगुलर नाउन्स अगर रहे इसके साथ आपको वाज लगाना है, और आपका we, you, they and plural noun के साथ आपको वर यूज करना है गाइस। तो चलिए समझते हैं एग्जाम्पल। एग्जाम्पल अमन स्कूल जा रहा था, रहा था मतलब आपका वाज वर से बनेगा, तो उस जगह क्या अमन यहाँ पर आपका सिंगुलर नाउन है, उस जगह अमन के साथ आप वाज लगा देंगे। स्कूल जाना मतलब गोइंग टू स्कूल, जो कि गोइंग आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, Aman was going to school, Aman school जा रहा था। तुम एक पत्र लिख रहे थे, रहा था, रही थी, रहे थे, रहे, तो वाज वर, तो कैसे हो जाएगा you were writing a letter. यहाँ पर देखा यू आपका वर वाले में है, यहाँ पर आपको वर लगाना होगा, you were writing a letter. इस प्रकार से अगला यूज जानेंगे हम लोग, वो भी लास्ट यूज है, यूज ऑफ वाज वर, वो भी था, थे, थी के सेंस में। तो चलिए इसका समझते हैं इसको यूज क्यों करते हैं। इसका यूज करते हैं टू शो आवर प्रोफेशन, मतलब अपना पेशा दिखाने के लिए, सिचुएशन दिखाने के लिए बोल सकते हैं, कंडीशन और नेचर बताने के लिए, वो भी पास्ट में बताने के लिए हम इसका यूज करते हैं। था, थे, थी आपको सेंटेंस के एंड में मिल जाएगा। एग्जाम्पल से आप देखिए स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट वाज वर और कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट वो वर्ड होता है जो सब्जेक्ट के बारे में एडिशनल इंफॉर्मेशन दे। एग्जाम्पल है वह एक इंजीनियर था, यहाँ पर था क्या था, एक इंजीनियर था, पेशा बता रहा है, हो जाएगा ही वॉज एन इंजीनियर। कैसे हो जाएगा ही वॉज एन इंजीनियर, मतलब वह एक इंजीनियर था। इंजीनियर का हिंदी होता है गाइस अभियंता, ठीक है। राहुल कल उदास था, अब यहाँ पर क्या बता रहे हैं, सिचुएशन बता रहा है, कंडीशन बता रहा है कि कैसा कंडीशन था, तो राहुल कल उदास था, हो जाएगा राहुल वाज सैड, सैड मतलब उदास, कल मतलब यस्टरडे बीता हुआ कल है गाइस, क्योंकि सेंटेंस आपका पास्ट में है। सो गाइस आपने सीखा कि being को हम किसने प्रकार से यूज कर सकते हैं, तो 16 तरीके से आपने देखा कि सेंटेंस में हम यूज कर सकते हैं being को, वो भी कभी be के सेंस में, कभी being, कभी been के सेंस में। तो इस प्रकार से आप समझ चुके हैं। सो गाइस आज के दिन इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।